इसे बोर्ट 11th class mathematics में टोब चला वाट देटीक के के सिटेशन का बीर नुबा है तो इसमें कुश्यन है थे हाइपोटेनियस आफ फे राइट अंगल टांगल इस 17 जिसका हाइपोटेनिस 17 है और देटेशन बेटीबेटेशन डीर ते चला देटीक के सिटेशन के सिटेशन हाइपोटेनिस आफ परपेंडिक्लर इसका है प्लस बेस इसका है 17-2 equal to x squared plus y squared find the other two side यानि कि हमको 2 other side जो है तो हम भाइड करने है तो formula हो सकता x minus y का हालो बाइस्कार equal to x squared plus y squared plus 2x by take x squared plus y squared 17-2x7 इसे निकल राएगा 7-4 7-449 equal to 17-289 plus 2xy यहां से हम x plus y निकाल सकते हैं x plus y का हालो प्रसकार इकल टो x square plus y square plus 2xy x square plus y square 17 x square plus 2xy था माइस का 240 x plus y का हालो प्रसकार इकल टो 289-240 जब ट्रेक्टिंग करेंगे 49 x minus y का हालो प्रसकार इकल टो 49 यह एक्स प्रसकार इकल टो होगा 7 उकेशी नमबर 3 x plus y इकल टो 17 का स्क्राइब मिस्टेक तो नहीं हो गया है 17 का स्क्राइब 17 साथ का स्क्राइब यह हो गया हाँ माइनस का फ्रमुला था यहां पर माइनस होना है माइनस का 2x y है and 2xy की जो प्रसकार इकल टो हो गया अब अब एड हो जाएगा और एड होनेगा 9 and 529 529 तो X plus Y इकल तो अंडर रोट 529 529 ठीक है तो 529 होगा 23 का होना ची ठीक है X plus का बाई इकल तो 23 equation number हो जाएगा 3 solving execution को first को and third को solving करेंगे solving equation number first and third तो ये है X plus का Y इकल तो 23 adding करेंगे तो Y से Y कैंजिन होगा 2X इकल तो 30 and X इकल होगा 15 यहां पर कहीं value put कर देंगे X plus Y इकल तो 23 15 प्रेस का Y इकल तो 23 then Y इकल तो 23 माई इसका 15 8 Y इकल तो 8 and X इकल तो 15 next question लेते है next question है the sum of two number is nine sum of two number is nine दो number करसम nine है sum of their square is 41 sum of their square is 41 उनके square करसम 41 हो तो one number को X let करेंगे then find the other number यहिए कि one number को taking करना X ठीक है and find the other number एक number को X take करके उसका equation बना ही है मेरा ना पहले आउसका सोली करना है ठीक है taking first number is X and solving the equation solution अभाईदा कोड़ के एक रेचे तो लेट के ले रहें है कि लेट है कि मैं नंबर घिज्ट एक्षैंड वाई एक्ष्अ वाई एक्षैंड वाई एक्स के टर्म में equation बना है तो x plus का y equal to 9 first equation there's sum of square है यहीं कि square का sum x square plus y square equal to 41 equation number 2 y की value तो y equal to हो जाएगा 9 minus x यह वाली value यहां पर प्रोट कर देंगे x square plus 9 minus x का हाला पर इसका है इकल टो 41 तो x square plus 9 minus 81 plus x square minus 18 x equal to 41 तो यह वोगर 2 x square minus 18 x plus 81 minus 41 equal to 0 2 x square minus 18 x plus 40 equal to 0 तो x square minus 9 x plus 20 equal to 0 यहां है quadratic equation 20 कैसे factor जिनका sum 9 हो यह हो जाएगा 4 and 5 4 plus 5 चर्पन जो इसका v equal to 0 तो x square minus 4 x minus 5 x plus v equal to 0 factorize कर लेंगे x common लिया x minus 4 minus 5 common लिया x minus 4 equal to 0 x minus 4 and x minus 5 equal to 0 x equal to 4 and x equal to 5 दो quantities आजाएगी जिससे हम x equal to 4 पे y आजागा 5 और x equal to 5 पे y आजाएगा 4 तो यह पांटो ठीस finding करना था x and y की value लेना था x plus 5 equal to 9 है x equal to 4 यहां put करेंगे तो y 5 आजाएगा x equal to 5 पूट करेंगे तो y 5 आजाएगा 4 ठीक है पूपिर लेते हैं हम हुआ है है हुआ है हुआ है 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 कि एक रेक्टेंग्लर गाडन चैनल में 10 meter by 16 meter यह एक rectangular gardener है a rectangular gardener a rectangular gardener 10 by 16 meter यह 16 meter यह 10 meter यह यह एक rectangular gardener 10 by 16 meter by the surrounding a concurrent wall is a uniform bath ठीक है the area of the wall is 120 square meter find it best अब देखेगा इसके चार और एक पाथ बना हुआ है ठीक है एक पाथ बना हुआ है यह 16 meter और यह 10 meter जिसकी जो बैथ है यानि की जो चोड़ाई है वो सामान है एक्वल है जिक इक्वल है तो यहां X है यहां भी X है यहां भी X होगी यहां भी X होगी और यहां भी X होगी equally xx है ठीक है तो area of part equal to 120 square meter जो यह जो है मेंदन यह टहनले का जो मेंदन है यह नि बाल्ट के बाग है इसका area इसका area यह इनि area of इसकी वह इसके वानेट करना है एकसिदा वेट ओफ बार अब अंदर अब दीखें गा अगर इसका कम्प्रेट एडिए लेते हैं यह एकस अगर एकस इदार हो गादully तो यह होजाएगा 16 plus 2x x इधार और x इधार ऐसे ही हल भी ब्रिथ लेते हैं तो भी इकल्ट हो जाएगा xya और xya यानिकी 10 plus 2x ठीक है तो एरिया ओफ कम्प्लीट फिल्ड विद वार्ट एकल्ट हो जाएगा एलें टू ही यानिकी 10 प्रस 16 प्रस टू एक्स एंड टैन प्रस टू एक्स ठीक है दो अग्सक्षिन में कहा है जो कम्प्लीट का जो एरिया है ठीक है जो कम्प्लीट का एरिया इस एरिया के अंदर वाले में इस एरिया के और इस एरिया के बराबर होगा कम्प्लीट का एरिया आ चुका है तो यह होगा एरिया 16 इंड टैन अंदर का एरिया प्लस बाग का एरिया फाल का एरिया 120 ते रखा है यहां से कुछ कॉमन निकाला जा सकता है एकसि फ़का स्का 12-120 फोर गोमन निकालते हैं एकसि फ़का है प्सका छालेस प्रकुंटे में का चालीस के एकसि फथेटर जिसका डैसे हैं जिफैंस क्या हो 13 हो 14 दस चालिस होता है और चार पूमन निकला है चार पूमन निकला है चार तिया बाद तीस होगा तीस कैसे फेक्टर जिसका डेफेंस पंदर दमी तीस है जो रास्ता बना हुआ था यह बाद था यह बाद था उसके आरे बेध होगा बेध होगा भो हो जाइगा हमारा तू